हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से हम Scaffolding के बारे में पूरा डीपली में समझने वाले हैं। एक एक टॉपिक हम कवर करेंगे Scaffolding के बारे में। तो सिंपली मैं बोलूँ तो आप इस वीडियो को देखकर आप Scaffolding का एक्स वाई जेड यानी कि सब कुछ आप समझ जाएंगे। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Scaffolding के एक एक कंपोनेंट्स के बारे में, उसका क्या यूज होता है। फिर हम बात करेंगे Scaffolding कितने प्रकार के होते हैं, कैसे कैसे Scaffolding बनता है, क्या क्या क्राइटेरिया होता है। इसी में हम बात करेंगे जो हमारा क्लैंप होता है, एक एक क्लैंप की कैपेसिटी कितनी होती है, ये भी हम आपके साथ बात करेंगे। तो इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे हम ये सब कुछ और साथ ही जानेंगे बहुत कुछ। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के आखिरी तक। तो आइए वीडियो को सीधे स्टार्ट करते हैं
और देखते हैं कि Scaffolding में कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं, जिसमें कि हम सबसे पहले बात करेंगे sole plate and base plate क्या है।
यह एक प्रकार का ठोस मटेरियल होता है जिसका उपयोग भार को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए किया जाता है। जैसा कि आप समझ सकते हैं कि जब हमारा Scaffolding_erection होता है तो सबसे नीचे हम सोल प्लेट डालते हैं। ये क्या करता है कि जो हमारा ज़मीन होता है, ग्राउंड होता है, उसके सरफेस पे एक लोड को डिस्ट्रीब्यूट करता है, जिससे कि हमारा जो Scaffolding होता है कोलैप्स आने के चांसेज नहीं होते हैं। इसे Scaffolding का बेस भी बोला जाता है। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, ये जो कलर का शो कर रहा है, ये आपका सोल प्लेट होता है, जिसकी साइज 300 इंटू थ्री हंड्रेड एंड इसकी थिकनेस जो होती है सिक्स एम एम की होती है।
हल्का ब्राउन
और ये जो आप उसके ऊपर में देख रहे हैं, ये हमारा बेस प्लेट होता है जो कि सोल प्लेट के ऊपर होता है। इसका साइज 150 इंटू वन फिफ्टी का होता है, जिसका थिकनेस सिक्स एम एम का होता है। ये हमारा Scaffolding जब इरेक्शन होता है तो जो सोल प्लेट होता है वो ग्राउंड पे होता है, देन उसके ऊपर अपना बेस प्लेट आता है। और ये जो आप इसमें देख रहे हैं ये आपका सैंक होता है, जिसकी लंबाई 130 एम एम होती है तथा इसकी डाया 25 एम एम की होती है। तो ये हमारा Scaffolding का बेस है। आई थिंक ये टॉपिक कवर हुआ। अब आगे बात करेंगे Scaffolding पाइप के बारे में, दैट मीन्स ट्यूब के बारे में।
यह एक प्रकार का पाइप होता है जिसका उपयोग Scaffolding_erection के दौरान Scaffolding के कंपोनेंट के रूप में किया जाता है। इसका आउटरनल डाया 48.3 mm का होता है, जबकि इंटरनल डाया 40 mm का होता है, जिसको नॉमिनल डाया भी बोलते हैं। इसकी थिकनेस की बात करें तो 3.2 mm इसकी थिकनेस होती है। एक नॉर्मल ट्यूब 6 मीटर लंबी होती है, जिसका वेट लगभग 20 केजी होता है। हम अपने हिसाब से इसको कटिंग करके एडजस्ट कर सकते हैं। एंड अगर इसके स्टैंडर्ड की बात करें तो हम लोग इंडियन स्टैंडर्ड डबल वन सिक्स वन का भी यूज कर रहे हैं। तो ये हमारा पूरा जो डिटेल्स है ये इस Scaffolding से रिलेटेड है, दैट मीन्स इस ट्यूब से रिलेटेड है। ओके, क्लियर। अब हम बात करेंगे Scaffolding Clamp के बारे में।
ये क्या होता है, आइए जानते हैं। क्लैंप का उपयोग Scaffolding कंपोनेंट्स को सिक्योर करने के लिए यूज किया जाता है। जब हम Scaffolding का इरेक्शन कर रहे होते हैं तो उस दौरान जो हमारा इक्विपमेंट हम यूज कर रहे हैं, जो मटेरियल यूज कर रहे हैं, उसको सिक्योर करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। Clamps के टाइप्स के बारे में अगर बात करें तो जनरली सात प्रकार के होते हैं, जो कि इस प्रकार हैं। राइट एंगल क्लैंप, इसको फिक्स क्लैंप भी बोलते हैं। स्विवेल क्लैंप, नॉर्मली भाषा में इसको चालू क्लैंप बोला जाता है। ओके, ये पूरा रोटेट करता है, थ्री सिक्सटी पे रोटेट होता है, आप जिस एंगल में चाहें उसको यूज कर सकते हैं। स्लीव क्लैंप, इसको बॉक्स क्लैंप भी बोलते हैं। इसका उपयोग जब हम दो ट्यूब को जोड़ने के लिए यूज किया जाता है। ओके, नेक्स्ट में आप देख रहे हैं पुटलॉक क्लैंप। इस क्लैंप का उपयोग हमारा जो Scaffolding का प्लैंक होता है उसको फिक्स करने के लिए, that means उसको सिक्योर करने के लिए यूज किया जाता है।
इस क्लैंप को।
नेक्स्ट में आप देख रहे हैं बीम क्लैंप। इसका उपयोग जब हमारा Scaffolding इरेक्शन होता है तो ये कोलेप्स ना हो, इसके लिए हम किसी बीम या स्ट्रक्चर से इसको क्लैंपिंग करते हैं। That means उस प्लेस पे हम इस क्लैंप का यूज करते हैं। ये आप नेक्स्ट में देख रहे हैं लैडर क्लैंप। हमारा जो Scaffolding इरेक्शन होता है उस पर चढ़ने के लिए लैडर का यूज किया जाता है, तो उस लैडर को सिक्योर करने के लिए लैडर क्लैंप का यूज किया जाता है। Okay, next joint pin clamp. ये क्या होता है, एक प्रकार का क्लैंप होता है जिसको हम ज्वाइंट करने के लिए पिन के यूज करते हैं। अर्थात कि ये जो हमारा जो पिन होता है ना, उसको जैसे जैसे हम टाइट करेंगे तो ये हमारा जो ट्यूब होता है उसको कैच करता है, that means उसको टाइट करता है। तो इस प्रकार से इस क्लैंप का यूज करके हम दो ट्यूब को ज्वाइंटिंग करते हैं। ओके, अब हम बात करेंगे Scaffolding प्लैंक के बारे में। प्लैंक क्या होता है, आइए जानते हैं। प्लैंक का उपयोग प्लेटफार्म को बनाने के लिए किया जाता है, जिस पे हम किसी व्यक्ति या मटेरियल के भार को लोड देते हैं, that means उस पर सपोर्ट देते हैं। ओके, इसकी अगर हम लंबाई की बात करें तो 2100 that means 2.1 metre का होता है। इसकी विड्थ जो होती है 280 mm की होती है एंड इसके थिकनेस की बात करें तो 38 mm की होती है। ये जो हमारा प्लैंक है ये इंडियन स्टैंडर्ड 8224 के तहत है और इसके जो भी डिटेल्स हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया वो इसके तहत ही मैंने आपको बताया। तो I think ये हमारा प्लैंक का जो टॉपिक है ये कवर हुआ। और एक और बात, ये जो प्लैंक होता है इसको हम पुटलॉक कॉपलर के द्वारा फिक्स करते हैं। जो हमारा प्लैंक होता है ट्रांजम के ऊपर में रखते हैं, उसके बाद हम इस पर कार्य कर सकते हैं। ओके, क्लियर। नेक्स्ट अब हम आगे में आपसे बात करेंगे टो बोर्ड के बारे में, हैंडरेल के बारे में तथा मिडरेल के बारे में। ये क्या है आइए जानते हैं। टो बोर्ड एक प्रकार का वर्टिकल बैरियर होता है जिसका उपयोग किसी मटेरियल के गिरने से रोकने के लिए या फिर किसी व्यक्ति का स्लिपरी के कारण गिरने से रोकता है। ओके, तो ये हमारा जो टो बोर्ड होता है ये एज पे यूज किया जाता है, किसी Scaffolding के एज पे या फिर किसी जो भी सरफेस है उसके एज पे यूज किया जाता है। ओके, अगर हम Scaffolding से रिलेटेड बात करें तो ये जो टोबोर्ड होता है इसकी हाइट 150 mm की होती है और इसका जो बियरिंग कैपेसिटी होती है 20 टू 22 केजी का एक सेफ वर्किंग लोड जो है निर्धारित किया गया है, बट इसकी कैपेसिटी ज़्यादा होती है। और नेक्स्ट अब हम बात करें तो हैंडरेल के बारे में। हैंडरेल जो होता है इसका 95 mm से लेके 1200 mm तक की होती है इसकी जो हाइट होती है, और इसका जो फोर्स कैपेबिलिटी होती है 90 केजी होती है लगभग। तो ऐसे ही सेम आपका जो मिडरेल होता है 450 से 600 mm तक की होती है और जिसकी कैपेसिटी जो होती है 67 केजी की होती है। ओके, ये दोनों का उपयोग किसी व्यक्ति का गिरने से रोकने के लिए यूज किया जाता है, अर्थात ये भी एक बैरियर है जो कि किसी व्यक्ति के लिए या फिर जो वर्कर उधर में काम कर रहा है उसको क्या करता है, प्रिवेंट करता है गिरने से। ओके, क्लियर।
अब हम बात करेंगे पोस्ट या अलाइनमेंट के बारे में। जैसा कि आप ये हमारा जो इमेज है देख रहे हैं इसका फोल्डिंग में, ये जो हम इंडिकेशन आपको दिखा रहे हैं एरो के साथ, इसको हम पोस्ट या अलाइनमेंट बोलते हैं, इसको स्टैंडर्ड भी बोलते हैं। यह एक प्रकार का वर्टिकल ट्यूब होता है जो कि जो ग्राउंड होता है उससे एकदम सीधा 90 डिग्री एंगल पे होता है। ये हमारा जो सोल प्लेट के ऊपर बेस प्लेट होता है उसका जो सेंक होता है उसमें ये फिक्सअप होता है और वहाँ से सीधा ये 90 डिग्री एंगल पे रहता है। ओके, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं। क्लियर। अब हम बात करेंगे लेडजर एंड ट्रांजम के बारे में। देखिए थोड़ा इसको ध्यान से समझिएगा, लेडजर और ट्रांजम क्या है। एक प्रकार का हॉरिजॉन्टल ट्यूब होता है जिसका उपयोग हम जो आपका Scaffolding का वर्टिकल ट्यूब होता है वहाँ पे किया जाता है। तो इसमें समझने वाली बात यह है कि जो आपका बे लेंथ होता है, बे लेंथ को लेडजर या रनर बोलते हैं, और जो आपका वे विड्थ होता है उसको ट्रांजम या बियरर बोलते हैं। अब बे लेंथ क्या है, दो वर्टिकल ट्यूब के जो बीच की दूरी होती है उसको बे लेंथ बोलते हैं, और जो दो वर्टिकल ट्यूब के बीच की जो चौड़ाई होती है उसको बे विड्थ बोलते हैं।
बे लेंथ को निर्धारित करने वाले हॉरिजॉन्टल ट्यूब को लेडजर बोलते हैं, जबकि बे विड्थ को क्लियर करने वाले हॉरिजॉन्टल ट्यूब को ट्रांजम बोलते हैं। ओके,
ट्रांजम के ऊपर में आपका Scaffolding प्लैंक रखते हैं जिसके ऊपर हम प्लेटफार्म बनाते हैं। तो आई थिंक ये हमारा क्लियरली समझ में आ गया आपको। अगर कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में यहाँ पे पूछ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट अब हम बात करेंगे कीकर लिफ्ट क्या है। कीकर लिफ्ट हमारे Scaffolding का सबसे नीचे में एक लिफ्ट होता है, उसको बेस लिफ्ट भी बोलते हैं। डैट मीन्स एक हमारा जो वर्टिकल जो ट्यूब होते हैं ना, उसको सिक्योर करने के लिए, मतलब बोले तो उसको फिक्स करने के लिए एक हम लेडजर और ट्रांजम का यूज करते हैं नीचे में भी, जिसको कीकर लिफ्ट या बेस लिफ्ट कहते हैं। या ग्राउंड से 150 mm हाइट पर ही होता है। ओके, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, ये कीकर लिफ्ट या बेस लिफ्ट है जो कि हमने एरो के साथ इंडिकेट कर रखा है। ओके, क्लियर। अब हम बात करेंगे पुली एंड रोप के बारे में।
जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, यह एक प्रकार का पुली है और ये साथ में एक रोप लगा हुआ है। इन दोनों का उपयोग किसी मटेरियल को लिफ्टिंग करने के लिए यूज किया जाता है। पुली जो होता है वो सपोर्ट करता है, जबकि जो रोप होता है वो किसी भी मटेरियल को लिफ्टिंग करने के लिए सहायता करता है। इसके द्वारा जैसे कि कोई Scaffolding का मटेरियल अपने को हाइट पे चढ़ाने का है तो इसके थ्रू हम ऊंचाई तक आसानी से लेके पहुंचा सकते हैं। अब हम बात करेंगे स्क्रू जैक के बारे में। इसको बेस जैक भी बोलते हैं। यह एक प्रकार का जैक होता है जिसका उपयोग हम ऑड इवन सरफेस पे करते हैं, जिससे क्या होता है, जो आपका ऑड इवन सरफेस है वो एक लेवल में आ जाता है। अर्थात कि किसी भी सरफेस को मेंटेन करने के लिए हम स्क्रू जैक का उपयोग करते हैं। इसकी कैपेसिटी थ्री थाउजेंड के जी होती है। और एक चीज़ इसमें नोट किया जाता है, ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये जो आपका जैक आप देख रहे हैं, इसका हम टू थर्ड ही यूज कर सकते हैं, इससे ज़्यादा हम इससे हाइट को नहीं बढ़ा सकते हैं, अन्यथा ये यहाँ से कोलैप्स कर सकता है। ओके,
चलिए अब हम बात कर लेते हैं Scaffolding क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं और एक एक पार्ट्स जो होता है कहाँ कहाँ पे कौन सा पार्ट्स होता है ये भी देखेंगे और इसके हजार्ड्स एंड प्रिकॉशन के बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं Scaffolding क्या होता है।
What is scaffolding? Scaffolding is a temporary elevated platform used to support man or material or both to perform the job at height. Scaffolding एक टेम्पोररी एलिवेटेड प्लेटफार्म होता है जिसका उपयोग किसी व्यक्ति या किसी सामान का या फिर दोनों को ऊंचाई पर कार्य करने हेतु सपोर्ट करने के लिए यूज किया जाता है। इसको स्टेजिंग भी बोला जाता है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे Types of Scaffolding के बारे में। देखिए, Scaffolding को कई टाइप्स में कैटेगराइज किया गया है, लेकिन हम यहाँ पे दो टाइप्स को कैटेगराइज करके आपको सारे Scaffolding को लगभग हम इसी में शामिल करेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे एज पर यूजेज के बारे में, फिर हम बात करेंगे एज पर लोड डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से Scaffolding को कितने भागों में डिवाइड किया गया है। ओके, तो एज पर यूजेज के हिसाब से हमको जिस हिसाब से Scaffolding चाहिए हम अपने हिसाब से इरेक्टिंग कर सकते हैं। तो वो कितने प्रकार के होते हैं आइए जानते हैं। देखिए, ट्यूब एंड कपलर स्कैफोल्ड। दोस्तों पहले हम यहाँ पे नंबरिंग कर लेते हैं, देन आफ्टर हम एक एक करके आपको डीपली में समझाएंगे इस कैसे Scaffolding को हम पहचान सकते हैं। ओके, तो फर्स्ट है आपका tube and coupler scaffold, then है आपका कपलक, एक होता है कपलक, ध्यान दीजिएगा कपलक scaffold. Okay, next mobile scaffold, suspended scaffold, hanging scaffold. दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोग कहते हैं सस्पेंडेड और हैंगिंग एक ही है, जबकि नहीं, ये दोनों में डिफरेंट है। हम आगे में आपको इसका जो डिफरेंट है ना क्लियर करेंगे। ओके, नेक्स्ट है आपका कैंटिलेवर स्कैफोल्ड,
special scaffold, bridge type scaffold.
तो ये कुछ स्कैफोल्ड होते हैं जिनका हम लोग यूज करते हैं।
तो आइए एक एक करके एक एक टॉपिक को हम पकड़ते हैं और डीपली में समझते हैं इसको कैसे हम आइडेंटिफाई करते हैं और इनका क्या क्राइटेरिया होता है। ओके, तो फर्स्ट है आपका ट्यूब एंड कपलर स्कैफोल्ड। इसको ट्यूब और कपलर के ज्वाइंट कर करके, क्लैंपिंग कर करके स्कैफोल्ड का निर्माण किया जाता है। यह एक प्रकार का फिक्स्ड Scaffolding होता है। ओके, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं कि हमने क्या किया, इसमें ट्यूब और कपलर को ऐड कर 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 एक Scaffolding का निर्माण किया जाता है। ओके, क्लियर। नेक्स्ट है आपका कपलक स्कैफोल्ड। कपलक स्कैफोल्ड एक प्रकार का ऐसा Scaffolding होता है जिसमें केवल कप टाइप के होते हैं जो कि लॉक होता है। जैसा कि आप ये Scaffolding में देख रहे हैं, ये यहाँ पे आप शो करिए, ये एक प्रकार का कप है
जो कि आपका हॉरिजॉन्टल जो पाइप होता है उसको लॉक करने के लिए यूज किया जाता है। ठीक है, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं कैसे हॉरिजॉन्टल पाइप को इसने लॉक कर रखा है। इस स्कैफोल्ड में किसी भी प्रकार का नट या बोल्ट का यूज नहीं किया जाता है। ओके,
नेक्स्ट है आपका मोबाइल स्कैफोल्ड। मोबाइल स्कैफोल्ड एक प्रकार का व्हील पे होता है जिसको कास्टर व्हील बोलते हैं, उस पर ऑलरेडी फिक्स होता है जिसको एक जगह से दूसरे जगह आसानी से हम ले जा सकते हैं। ओके, तो ऐसे स्कैफोल्ड को मोबाइल स्कैफोल्ड बोलते हैं। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, हम इस स्कैफोल्ड के द्वारा अपना जो भी कार्य होता है टेम्प्रोरी होता है, क्षणिक समय के लिए हम किसी भी कार्य को करते हैं, फिर नेक्स्ट स्टॉप, फिर नेक्स्ट स्टॉप, ऐसे हम क्या करते हैं, रोटेट करते रहते हैं इसको। ओके,
नेक्स्ट है आपका suspended scaffold and hanging scaffold. दोस्तों ये दोनों में डिफरेंट क्या है, थोड़ा इसको ध्यान से समझिएगा। जब भी हम किसी भी हाइट से किसी भी मचान को लटकाते हैं नीचे की तरफ, यदि हम रस्सी के द्वारा लटकाते हैं या फिर किसी भी प्रकार का सीलिंग के द्वारा, तो उसको सस्पेंडेड बोलते हैं। जबकि जो हैंगिंग होता है वह हार्ड, हार्ड रूप से होता है। फॉर एग्जांपल जैसे हमारा ट्यूब है, ट्यूब को लेके अगर हम अपना Scaffolding का निर्माण कर रहे हैं तो उसको हैंगिंग स्कैफोल्ड बोलते हैं। जैसे कि आप इमेज से समझ सकते हैं, ये जो ऊपर वाला जो इमेज है जिसमें क्या है, दो रोप के सहारे एक स्कैफोल्ड को नीचे की तरफ लटका के जो व्यक्ति लोग है हाइट पे कार्य कर रहे हैं। जबकि दूसरे इमेज में क्या है, किसी फिक्स स्ट्रक्चर के साथ से ट्यूब की सहायता से एक Scaffolding को नीचे की तरफ लटकाया जा रहा है, तो इस स्कैफोल्ड को हैंगिंग बोलते हैं। ठीक है, इस स्कैफोल्ड का निर्माण हम वहाँ पे करते हैं जहाँ पे हमें नीचे से कोई सपोर्ट नहीं ले सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर कोई ट्वेंटी मंजिल ऊंची मकान है, वहाँ पे अपने को स्कैफोल्ड का निर्माण करने का, ठीक है, और हमको नाइनटीन मंजिल पे कार्य करने का है, तो हम नीचे से तो Scaffolding का निर्माण कर नहीं सकते। तो इसलिए अपने लिए सबसे बेहतर ऑप्शन होता है कि क्यों ना हम ऊपर से ही किसी Scaffolding को सस्पेंड करके ऐसे स्थिति में कार्य कर लें। तो ऐसे स्थिति में भी काम किया जाता है, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं। तो इस स्कैफोल्ड को सस्पेंडेड बोलते हैं। अगर इसी चीज़ को अगर हम किसी स्ट्रक्चर के साथ फिक्स रूप में बनाएंगे तो हैंगिंग होगा।
ओके, नेक्स्ट है आपका कैंटिलीवर स्कैफोल्ड।
कैंटिलीवर स्काफोल्ड होता है एक प्रकार का इसका स्काफोल्ड होता है जो कि किसी स्ट्रक्चर से बाहर जाता है, ठीक है। जैसा कि आप इमेज में देखिए, यहाँ से ये Scaffolding_erection हुआ है, जबकि इसके नीचे कोई सपोर्ट नहीं है, एक साइड से ही केवल सपोर्ट रहता है इसमें, ओके। बाकी हम यहाँ पे क्रॉस ब्रेसिंग ले सकते हैं, लेकिन इसका एक हिस्सा हमेशा हवा में होता है, दूसरा हिस्सा एक स्ट्रक्चर से ऐड होता है। इस प्रकार के Scaffolding को कैंटिलीवर स्काफोल्ड बोलते हैं। इसमें एक चीज़ ध्यान रखने का, ये कभी भी 1.8 मीटर से ज़्यादा हम इसको आउट नहीं कर सकते हैं। अगर हम इसे जहाँ 1.8 मीटर से आउट करेंगे तो ये आपका स्पेशल स्काफोल्ड में आ जाएगा, ओके। नेक्स्ट है आपका bridge type scaffold. Bridge type scaffold एक ऐसा स्काफोल्ड होता है जिसमें कि एक ब्रिज का निर्माण किया जाता है। जैसा कि आप समझ सकते हैं कि दो साइड से स्ट्रक्चर है और बीच में अपने को स्काफोल्ड निर्माण करने का है। फॉर एग्जांपल मान लीजिए नीचे में कोई रोड है या फिर कोई तालाब है या फिर कुछ भी हो, ठीक है, वहाँ पे अपने को स्काफोल्ड बनाने का तो हम नीचे से तो कोई बेस ले नहीं सकते हैं, तो उसको हवा में ही लटकाया जाता है। फॉर एग्जांपल इस छोरे से लेके उस छोरे तक हम एक स्काफोल्ड का निर्माण करते हैं, उसको ब्रिज टाइप स्काफोल्ड बोलते हैं, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं। इसका क्राइटेरिया होता है 4 मीटर से ज़्यादा हम इसका लेंथ को नहीं ले सकते। अगर हम 4 मीटर से ज़्यादा लेंथ लेते हैं तो वो फिर से आपका स्पेशल स्काफोल्ड में आ जाएगा। अगर फिर जब आपका वो स्पेशल स्काफोल्ड में आता है तो इसके लिए अपने को एडिशनल परमिट की रिक्वायर्ड होती है, ठीक है।
नेक्स्ट अब हम बात करेंगे स्पेशल स्काफोल्ड के बारे में। स्पेशल स्काफोल्ड को स्पेसिफिक लोड के लिए डिजाइन किया जाता है। जैसा कि आप समझ सकते हैं कि जब भी हम कोई Scaffolding_erection करते हैं, अगर वो किसी स्टैंडर्ड से नहीं आ रहा है, मेरे को उसमें कुछ एडिशनल रिक्वायर्ड है, बोले तो अपने हिसाब से उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करने का है, कुछ एक्स्ट्रा लोड बढ़ाने का है, तो ऐसे स्थिति में अगर किसी Scaffolding का निर्माण किया जा रहा है तो वो स्पेशल स्काफोल्ड में आता है और स्पेशल स्काफोल्ड के लिए एक special permit that means special authorisation की ज़रूरत होती है, ओके। तो ये हमारे Scaffolding के टाइप्स थे। अब हम बात करेंगे एज पर लोड डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से Scaffolding कितने प्रकार के होते हैं। तो एज पर लोड डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से Scaffolding को तीन भागों में डिवाइड किया गया है, light duty, medium duty and heavy duty scaffold. Light duty क्या होता है? ये हमारा जो बे लेंथ होता है, बे लेंथ पे निर्धारित ये पूरा हमारा light duty, medium duty and heavy duty का स्काफोल्ड निर्माण किया जाता है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमने यहाँ पे एक ऑलरेडी बे लेंथ और कितना केजी का इसका सेफ वर्किंग लोड है उसके हिसाब से हमने यहाँ पे, अ, ऑलरेडी कैलकुलेशन को ऐड कर रखा है, ठीक है। तो इस हिसाब से Scaffolding का निर्माण किया जाता है। अभी देखिए हमारा जो Scaffolding का पार्ट्स का क्या-क्या नाम है, एक एक पार्ट के नाम को हम जानेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमारा Scaffolding का सोल प्लेट होता है जो कि ग्राउंड पे होता है, ठीक। इसके ऊपर जस्ट आता है आपका बेस प्लेट। बेस, ये देखिए आपका ये सोल प्लेट हो गया, बेस प्लेट हो गया, इसको बेस लिफ्ट या कीकर लिफ्ट बोलते हैं, ठीक है। ये आपका स्टैंडर्ड होता है, ठीक है। स्टैंडर्ड एक वर्टिकल ट्यूब को बोलते हैं, उसको पोस्ट या अलाइनमेंट भी बोला जाता है, ओके। ये आपका लेडजर है, लेडजर, और ये देखिए ट्रांजम है, ये, ठीक है। ये देखिए टो बोर्ड इसको बोलते हैं या फिर इसको किक बोर्ड भी बोला जाता है। ये आपका मिड रेल है, इसको गार्ड रेल बोलते हैं।
और ये देखिए यहाँ पे Clamps है सब। ये Clamps का काम क्या है कि जो आपका Scaffolding का कंपोनेंट्स है उसको सिक्योर करता है, ठीक है। तो ये Clamps पे यहाँ पे छोटा छोटा आप जो देख रहे हैं ये सब Clamps है, ठीक है। ये आपका टॉप प्लेटफार्म आ गया, ठीक है। और ये देखिए इसको प्लैंक बोलते हैं। प्लैंक क्या है, इसी के द्वारा प्लेटफार्म का निर्माण किया जाता है जिस पे व्यक्ति खड़ा होकर या उस पर कार्य करता है, ठीक है। इधर में आपका ब्रेसिंग है, इसको ब्रेसिंग बोलते हैं। अब थोड़ा यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये जो क्लैंपिंग हो रखा है बहुत सारा जो हमारा Scaffolding का कंपोनेंट्स एक जगह Clamps हुआ है ना, इस एरिया को बोलते हैं नोड पॉइंट। इसका एक रेंज होता है 300 सौ mm के दायरे में यह आना चाहिए, ऐसा नहीं कि कहीं भी हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। यह एक स्टैंडर्ड के हिसाब से 300 सौ mm के रेंज में ही आना चाहिए। अब थोड़ा यहाँ ध्यान दीजिए, ये जो हमारा जो पाइप होता है बाहर जो निकलता है Clamps से बाहर, इसको बोलते हैं प्रोजेक्शन, इस एरिया को, ठीक है। इसकी भी एक रेंज होती है 50 mm से लेके मैक्सिमम 150 mm तक ही हम निकाल सकते हैं, ठीक है। ना 50 mm से कम, ना ही 150 से ज़्यादा, ओके। इसको प्रोजेक्शन बोलते हैं।
अब हम बात करेंगे Scaffolding के हजार्ड्स एंड प्रिकॉशन के बारे में। That means जब भी हम Scaffolding का इरेक्शन कर रहे होते हैं या फिर Scaffolding पे कार्य कर रहे होते हैं तो किन किन हजार्ड का सामना करना पड़ सकता है, उसके रीजन क्या हो सकते हैं और उससे कैसे बच सकते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले फॉल फ्रॉम हाइट, ऊंचाई से गिरना, मे भी कोई पर्सन भी हो सकता है या फिर कोई टूल्स या इक्विपमेंट भी हो सकता है। तो इसके रीजन क्या हो सकते हैं, स्लिपरी सरफेस हो सकते हैं, लैक ऑफ फॉल प्रोटेक्शन हो सकता है, अनसेफ वर्क प्रैक्टिस भी हो सकता है या फिर अनसेफ आपका वर्क प्लेस हो सकता है। टूल्स या इक्विपमेंट के फॉल होने के रीजन हो सकते हैं, आपका लैक ऑफ टोबोर्ड हो सकता है, इम्प्रॉपर स्टैकिंग हो सकता है, ओके, अनसिक्योर्ड मटेरियल हो सकता है। तो ये सारे रीजन्स होते हैं मटेरियल के फॉलिंग होने के। अब हम बात करेंगे इनके कंट्रोल मेजर्स के बारे में, दैट मीन्स प्रिकॉशन के बारे में। तो जो आपका वर्क प्लेस है क्लीन एंड क्लियर होना चाहिए, ठीक है। स्लिपरी सरफेस या फिर कहीं पे भी स्प्लिजेज है तो ऐसा कार्यस्थल को अवॉइड करना चाहिए। हमेशा रेलिंग सिस्टम का उपयोग करना चाहिए। हमेशा कार्यस्थल पे सेफ एक्सेस और सेफ प्लेटफार्म को कार्य करने हेतु प्रोवाइड किया जाना चाहिए। नेक्स्ट हजार्ड है आपका स्ट्रोक बाय फॉलिंग ऑब्जेक्ट और ड्रॉप्ड ऑब्जेक्ट। जैसे कि जो भी कोई मटेरियल जब ऊपर से गिर रहा है तो नीचे वाले व्यक्ति को चोट लग सकता है, तो ये ऐसा हजार्ड क्रिएट होता है। इसके प्रिकॉशन की बात करें तो वर्क प्लेस जो भी है उसको बैरिकेड करना चाहिए और सेफ्टी साइन का प्रयोग करना चाहिए। कार्यस्थल पर हमेशा सुरक्षा उपकरणों का पूर्ण रूप से प्रयोग करना चाहिए।
नेक्स्ट है इलेक्ट्रोक्यूशन हजार्ड। फॉर एग्जांपल कोई ओवरहेड में पावर लाइंस हैं तो वहाँ से इलेक्ट्रोक्यूशन का खतरा बना रहता है। तो इसके प्रिकॉशन की बात करें तो हमेशा एक सुरक्षित दूरी बनाए रखना चाहिए। जब भी हम पावर लाइंस अगर ओवरहेड में है तो एक सेफ डिस्टेंस मेंटेन करके रहना चाहिए। कार्य स्टार्ट होने से पहले Risk Assessment अवश्य किया जाना चाहिए। यदि संभव हो तो इलेक्ट्रिक पावर स्विच को ऑफ कर देना चाहिए।
नेक्स्ट हजार्ड है अपना कोलिजन ऑफ व्हीकल और any other moving equipment to scaffold. हमारा जो भी scaffolding है उस पर किसी व्हीकल या किसी अदर मूविंग इक्विपमेंट के द्वारा टक्कर हो जाना। तो इसके प्रिकॉशन की बात करें तो जो भी हमारा वर्क प्लेस है उसको बैरिकेड करना चाहिए और सुरक्षा चिन्हों का उपयोग करना चाहिए। नेक्स्ट हजार्ड है कोलैप्स ऑफ स्कैफोल्ड। इसके रीजन की बात करें तो मे बी इम्प्रॉपर ग्राउंड हो सकता है, ओवरलोड हो सकता है, इम्प्रॉपर ब्रेसिंग हो सकता है या फिर वेदर कंडीशन भी हो सकता है। आइए जानते हैं इसके प्रिकॉशन के बारे में। हमेशा scaffolding को लूज सॉइल पे बनाने से अवॉइड करना चाहिए। Scaffolding को कभी भी ओवरलोड या फिर ओवर स्टैकिंग नहीं करना चाहिए। प्रॉपर ब्रेसिंग का यूज करना चाहिए। यदि वेदर कंडीशन ख़राब हो तो कार्य को रोक देना चाहिए। तो दोस्तों ये कुछ हजार्ड्स एंड उनके कंट्रोल मेजर थे जिसको फॉलो करके हम scaffolding इरेक्शन या फिर scaffolding पे जो भी हम कार्य कर रहे हैं उसको सेफली कर सकते हैं।
चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि एक scaffolding का निर्माण कैसे कैसे होता है। देखिए, किसी भी scaffolding का निर्माण करने से पहले हमको सबसे पहले ग्राउंड का कंडीशन चेक करना होता है, यानी कि जहाँ पे भी scaffolding बनाना है वहाँ पे ग्राउंड का लेवल अच्छे तरीके से मेंटेन कर लेना है। देन आफ्टर अब हमको सबसे पहले वहाँ पे सोल प्लेट का यूज करना है और सोल प्लेट के ऊपर बेस प्लेट का यूज करना है। सोल प्लेट और बेस प्लेट का काम क्या होता है कि जो भी हमारा scaffolding है उसका जो वेट है, जो भार होता है ना, उसको डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो हमने सोल प्लेट और बेस प्लेट का यूज किया। देन आफ्टर अब हमको यहाँ पे scaffolding ट्यूब को यूज करने का है, यानी कि जो हमारा पोस्ट होता है जिसको अलाइनमेंट भी बोला जाता है। तो हमने यहाँ पे वर्टिकल हमारा पोस्ट जो है खड़ा किया, चारों कोने पे देखिए यहाँ पे मैंने कैसे कैसे खड़ा किया, ठीक है। अब ये जो हमारा scaffolding ट्यूब जो वर्टिकल है इसको सिक्योर करने के लिए सबसे पहले अब हमको नीचे में क्या करना होता है, यहाँ पे किकर लिफ्ट का यूज करते हैं। कीकर लिफ्ट क्या होता है, इसका काम क्या होता है, जो हमारा scaffolding का जो बेस है ना उसको सिक्योर करता है। देखिए हमने यहाँ पे इसको यूज किया, ठीक है। इसका एक कंडीशन होता है, ये जो होता है ग्राउंड से 150 mm की हाइट पर हम इसको बनाते हैं। तो हमने यहाँ पे मान लीजिए ये हमारा जो हाइट है 150 mm है, तो हमने यहाँ पे इसको बना लिया, कीकर लिफ्ट बन गया। अब इसके ऊपर जो होता है, अब हमको इसके ऊपर हमको आगे बढ़ना है ना भाई, हमको हाइट पे ज्यादा हाइट तक काम करने जाना है। तो अब हम डालेंगे यहाँ पे फर्स्ट लिफ्ट। ये जो फर्स्ट लिफ्ट जो होता है 2.1 मीटर से लेकर 2.7 मीटर के बीच में हम डाल सकते हैं। और ये जो डिस्टेंस होता है कीकर लिफ्ट होता है, वहां से इस डिस्टेंस को हम लोग तय करते हैं। तो अब देखिए यहाँ से अब हम ऊपर की तरफ चलेंगे 2.1 मीटर से लेके 2.7 मीटर के बीच में, मान लीजिए जो भी होगा, ठीक है। हमने यहाँ पे फर्स्ट लिफ्ट डाला, तो अब फर्स्ट लिफ्ट डाला तो फिर क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे यूज करेंगे वही इसका फोल्डिंग ट्यूब को लेंथ में भी डालेंगे और विड्थ में भी डालेंगे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, लेडजर क्या होता है, ट्रांजम क्या होता है। जब भी जो हमारा scaffolding जो ट्यूब है अगर बे लेंथ को निर्धारित करता है, यानी कि देखिए यहाँ से बे लेंथ क्या होता है, इस ट्यूब से लेके इस ट्यूब के बीच की दूरी को बे लेंथ बोलते हैं। और बे विड्थ क्या होता है, इस ट्यूब से लेके इस ट्यूब तक, ध्यान दीजिए यहाँ पे, यहाँ से लेके यहाँ तक, इसको बे विड्थ बोलते हैं। यानी कि अगर जो लंबाई है उसको लेंथ बोलेंगे, जो चौड़ाई है उसको विड्थ बोलेंगे। कंफर्म।
अब देखिए जो हमारा बे लेंथ होता है उसको लेडजर बोलते हैं, जो हमारा बे विड्थ होता है उसको ट्रांजम बोलते हैं। क्लियर? बे लेंथ को लेडजर और बे विड्थ को ट्रांजम। ओके, अब देखिए हमने यहाँ पे फर्स्ट लिफ्ट डाल दिया। अब फर्स्ट लिफ्ट के ऊपर अगर जब भी हमको जाने का है तो नेक्स्ट एवरी जो लिफ्ट होता है 1.8 मीटर हाइट पे हम यहाँ पे लगाते जाएंगे कंटिन्यू, जितना हाइट तक हमको लेने का है इसका फोल्डिंग। सपोर्ट डेट मान लीजिए हमने 1.8 के हिसाब से यहाँ तक 2-3 फ्लोर बना लिया। ओके, अब हम क्या करेंगे, हमारा इसका फोल्डिंग यहाँ तक तो बन गया। इसके बाद हमको काम करने के लिए प्लेटफार्म चाहिए, तो प्लेटफार्म के लिए हमको क्या करना होगा, प्लैंक चाहिए। तो हमने यहाँ पे प्लैंक डाल दिया। देखिए इससे पहले हमको यहाँ पे क्रॉस ब्रेसिंग भी यूज करना होता है कि ताकि हमारा जो Scaffolding है उसको हम सिक्योर करते रहें, मतलब उससे हमारे Scaffolding में स्टेबिलिटी आती है। अब देखिए हमने क्रॉस ब्रेसिंग भी डाल दिया, अब प्लैंक भी डाल दिया। अब एक बात यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिए, ये जो प्लैंक जो होता है ना ट्रांजम के ऊपर में रखते हैं, यानी कि पहले हम लोग लेडजर डालते हैं, देन आफ्टर उसके ऊपर ट्रांजम डालते हैं। अब ट्रांजम के ऊपर में हम इसको प्लैंक को डालेंगे। अब प्लैंक डाल दिया, प्लैंक को सिक्योर करना पड़ेगा ना, तो प्लैंक को सिक्योर करने के लिए पुटलॉक कपलर का यूज करते हैं। अब एक और चीज यहाँ पर नोटिस करिएगा, जब भी हम किसी भी लेडजर या ट्रांजम को जोड़ते हैं, यानी कि कोई भी पाइप जो वर्टिकल दिशा में अगर हम ले जा रहे हैं किसी Scaffolding ट्यूब से, तो उसके लिए हम राइट एंगल कपलर का यूज करते हैं। तो राइट एंगल कपलर यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा। तो इन जितने भी 90 डिग्री आप देख रहे हैं वहाँ पे राइट एंगल कपलर होगा। राइट एंगल कपलर का मतलब ये हो गया 90 डिग्री, तो फिक्स होता है, उसको फिक्स कपलर भी बोला जाता है। अब देखिए ये जो क्रॉस ब्रेसिंग है यहाँ पे हम स्विवेल कपलर का यूज करते हैं, और Scaffolding का जो प्लैंक होता है उसको सिक्योर करने के लिए पुटलॉक कपलर का यूज करते हैं। ओके, अब देखिए हमने यहाँ पे प्लैंक डाल दिया। अब हमारा जो आदमी है उस पे जाके काम कर सकता है, लेकिन वो आदमी गिरे ना, इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको यहाँ पे रेलिंग सिस्टम का यूज करना पड़ेगा। तो रेलिंग सिस्टम में क्या क्या आता है, टोबोर्ड आता है, मिड रेल आता है, हैंड रेल आता है। तो देखिए हमने तीनों का यहाँ पे इंस्टॉलेशन कर दिया। अब जो हमारा प्लेटफार्म है चारों तरफ से सिक्योर हो गया। ओके, अब ये जब प्लेटफार्म सिक्योर हो गया तो भाई अब हमको इसके ऊपर जाने का है, हम तो उड़ के जाएंगे नहीं। तो यहाँ पे अब हमको मांगता है यहाँ पे लैडर। देखिए यहाँ से यहाँ तक मैंने एक लैडर डाल दिया। लैडर को मिनिमम दो जगह पे इसको सिक्योर करना होता है। जैसे जैसे हम Scaffolding का निर्माण करते जाते हैं, हाइट पे जाते हैं, तो जब हम लैडर से ऊपर चढ़ गए, कुछ हाइट तक चढ़ने के बाद अब हमको वहाँ पे एक प्लेटफार्म देना होता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हमने सिक्स मीटर चढ़ा, फिर एक प्लेटफार्म दिया, फिर सिक्स मीटर चढ़ा, फिर एक प्लेटफार्म दिया। तो ऐसे कर करके लैडर का इंस्टॉलेशन किया जाना चाहिए। ओके, अब देखिए यहाँ पे ये जो लैडर होता है 300 बाई 300 का होता है। ये जो लैडर है ना, इसको बोलते हैं रंग। इसकी जो कैपेसिटी होती है 225 से 235 केजी तक होती है। ठीक है, अब देखिए लैडर को सिक्योर किया, मिनिमम दो जगह पे सिक्योर किया। एक और बात यहाँ पे देखिए, ये जो पाइप हम Scaffolding का यूज करते हैं, यहाँ से जो हम पाइप को बाहर जो निकालते हैं ना, इसको बोलते हैं प्रोजेक्शन। इसकी जो हाइट होती है मिनिमम 50 एम एम होनी चाहिए और मैक्सिमम हम इसको 150 तक निकाल सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं। तो इसको क्या बोलते हैं, प्रोजेक्शन। अब देखिए ये जो पाइप हमने यहाँ पे मान लीजिए इधर से भी आया, इधर से भी आया, चारों तरफ से पाइप आया, एक जगह इकट्ठा हुआ है, इस पॉइंट को बोलते हैं नोड पॉइंट। क्या बोलते हैं? नोड पॉइंट। ये नोड पॉइंट का एरिया होता है 300 mm का एक दायरा होता है, इसके अंदर ही ये सारा पाइप्स आना चाहिए, ठीक है। तो जब भी हम इसका फोल्डिंग निर्माण करते हैं, ऐसा नहीं कि कहीं भी कोई भी पाइप लाके जोड़ दिए। कोई भी पाइप जब नोड पॉइंट के अंदर आता है तो वो जो होता है इसका फोल्डिंग प्रोसीजर को फॉलो कर रहा है, यानी कि 300 mm के रेंज में आना चाहिए। ओके, अब देखिए हमने यहाँ पे Scaffolding पे चढ़ने के लिए यहाँ पे एक ना हमने लैडर डाला था, लैडर डाला, लैडर से हमने ऊपर गया, ऊपर गया यहाँ पे, तो यहाँ पे होता है स्विंग गेट, एक सेफ्टी पर्पज से यूज किया जाता है ताकि आदमी ऊपर से नीचे गिरे ना। स्विंग गेट क्या होता है कि जब हम लैडर के थ्रू Scaffolding पे चढ़े, हमने एंट्री किया और उस गेट को खोला, अंदर गया और फिर उसको बंद कर दिया और अपना काम किया आराम से। एक और बात आइए जानते हैं, ये जो Scaffolding का जो ट्यूब होता है, मान लीजिए एक तो Scaffolding का ट्यूब मैक्सिमम 6 मीटर हाइट का आता है, इसकी वेट होती है लगभग 20 केजी। अब देखिए ये जो Scaffolding ट्यूब है, अगर हमको इसको मान लीजिए 6 मीटर का है तो हमको 12 मीटर तक जाने का है, तो हम क्या करेंगे, तो इसको जोड़ना होता है। तो एक Scaffolding ट्यूब को कैसे जोड़ते हैं, इसके दो मेथड होते हैं। हम चाहें तो इसको बॉक्स क्लैंप के थ्रू जोड़ सकते हैं या फिर डायरेक्टली पाइप टू पाइप भी कनेक्शन जोड़ा जाता है। तो पाइप टू पाइप कैसे जोड़ते हैं, हमने एक पाइप और दूसरे पाइप के बीच में मिनिमम 3 Clamps डाला जाता है। एज पर प्रोसीजर के हिसाब से मिनिमम 3 Clamps यहाँ पे रिक्वायर्ड होते हैं। और दूसरा जो होता है बॉक्स क्लैंप। जब भी हम बॉक्स क्लैंप का यूज करते हैं तो यहाँ पे एक स्लाइंस का यूज करते हैं। स्लाइंस क्या होता है, एक पाइप होता है, दोनों पाइप के बीच में, यानी जहाँ पे हमने बॉक्स क्लैंप का यूज किया है ना, वो सेंटर में आ जाएगा और ये जो Scaffolding का छोटा वाला जो ट्यूब है दोनों पाइप से कनेक्ट करके यहाँ पे हम स्विवेल क्लैंप के थ्रू इसको कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, स्विवेल कपलर के थ्रू दोनों साइड से एक एक क्लैंप डाल के इसको जोड़ देते हैं। तो इसको स्लाइंस बोलते हैं इस ट्यूब को, और इस प्रकार से इसको जोड़ा जाता है। और सेकंड में क्या होता है कि डायरेक्ट पाइप टू पाइप भी क्लैंपिंग किया जाता है। तो इस प्रकार से एक ट्यूब से दूसरे ट्यूब को जोड़ा जाता है। ओके, एक और पॉइंट यहाँ पे ध्यान दीजिए, जब हम Scaffolding का निर्माण कर रहे थे तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी 2.1 मीटर है या फिर यहाँ से यहाँ तक 1.8 मीटर है। तो ये जो गैप है तो कोई भी स्कैफोल्डर इतना डिस्टेंस एक ही बार चढ़ नहीं सकता है, इसलिए वो बीच में क्या करता है लोग कि टी के यूज करता है। एक Scaffolding ट्यूब होता है, बीच में कहीं भी उसको लगा के वहां पे क्लैंपिंग करके इसके थ्रू व्यक्ति जो है ऊपर की तरफ चढ़ता है। और दूसरी चीज, ये जो हमने प्लैंक डाला है, दो प्लैंक के बीच की जो गैप होती है मैक्सिमम 1 इंच से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये सारे क्राइटेरिया थे एक Scaffolding का निर्माण करने में। आई थिंक कि आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा।
तो चलिए अब हम क्लैंप के बारे में जान लेते हैं कि एक एक क्लैंप की कितनी कैपेसिटी होती है, कौन सा क्लैंप कहाँ पे यूज होता है। तो आइए समझते हैं और सबसे पहले बात करते हैं क्लैंप क्या होता है।
तो
What is clamp? Clamp एक प्रकार का मटेरियल होता है जिसका उपयोग Scaffolding के जो भी पार्ट्स होते हैं उसको सिक्योर करने के लिए या फिर जोड़ने के लिए यूज किया जाता है। इसको कपलर भी बोला जाता है। अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ Clamps के बारे में एंड साथ ही जानेंगे प्रत्येक क्लैंप का सेफ वर्किंग लोड भी। तो आइए स्टेप बाय स्टेप जानते हैं। फर्स्ट है आपका राइट एंगल कपलर। इसको फिक्स्ड कपलर या डबल कपलर के नाम से भी जाना जाता है। इसका उपयोग किसी वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल पाइप को
कनेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है। डैट मीन जब भी हम किसी भी पाइप को 90 डिग्री एंगल पे अगर हम कनेक्टिंग कर रहे हैं तो वहाँ पे राइट एंगल कपलर अर्थात कि फिक्स कपलर का यूज करते हैं। ओके, जैसे कि आपका लेडजर हुआ, ट्रांजम हुआ, रेलिंग हुआ, ठीक है, इन सबको कनेक्ट कर रहे हैं तो वहाँ पे फिक्स कपलर का यूज करते हैं। इसका safe working load 6.3 kilo newton that mean 630 KG होता है।
ओके,
सेकंड है स्विवेल कपलर। स्विवेल कपलर का यूज हम वहाँ पे करते हैं जहाँ पे भी अपने को क्रॉस में अगर किसी ट्यूब को जोड़ने का है तो उस स्थान पे हम स्विवेल कपलर का यूज करते हैं। अर्थात कि जहाँ पे भी एंगल अगर बनाना है, ट्यूब क्रॉस डायरेक्शन में यूज करने का है तो वहाँ पे इसका यूज किया जाता है, जैसे कि क्रॉस ब्रेसिंग को जोड़ते हुए। ओके, इसका safe working load 5.3 kilo newton अर्थात 530 केजी होता है। Okay, next third point sleeve coupler. इसको बॉक्स क्लैम्प भी बोला जाता है। इसका उपयोग दो ट्यूब को आपस में जोड़ने के लिए किया जाता है। ट्यूब का लेंथ बढ़ाने के लिए दो ट्यूब को या तो हॉरिजॉन्टल या फिर वर्टिकल दोनों ही पोजीशन में जोड़ने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ओके, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, यह एक बॉक्स क्लैंप है, दोनों साइड से हम पाइप को लॉक करते हैं इसके द्वारा। ठीक है, इसका safe working load 3 kilo newton अर्थात कि 300 केजी होता है।
Okay,
next putlog coupler. Putlog coupler का उपयोग प्लैंक को ट्रांजम के साथ फिक्स करने के लिए यूज किया जाता है। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, यह एक पुटलॉक कपलर है। इसका जो सेफ वर्किंग लोड होता है 0.53 किलो न्यूटन अर्थात 53 केजी होता है। नेक्स्ट ज्वाइंट पिन क्लैंप। इस क्लैंप का उपयोग दो ट्यूब को आपस में जोड़ने के लिए यूज किया जाता है। इसमें क्या होता है कि जो आपका ये बोल्ट देख रहे हैं, ये क्या करता है, उसको टाइट करने पे जो पाइप होता है उसको कंप्रेस करता है। इस प्रकार से ये जो ट्यूब होता है दोनों को जोड़ता है। Okay, next ladder coupler. Ladder coupler का उपयोग लैडर को फिक्स करने के लिए यूज किया जाता है। जब भी हम Scaffolding इरेक्ट करते हैं तो अपने को चढ़ने के लिए लैडर यूज करते हैं, फिर उस लैडर को गिरे ना उसके लिए सिक्योर करना होता है, इसलिए हम अपने रेलिंग से या फिर जो हमारा ट्यूब होता है उससे लैडर को सिक्योर किया जाता है। ओके, इसका जो सेफ वर्किंग लोड होता है 5.5 kilo newton that means 550 KG होता है। Next beam clamp. Beam clamp का उपयोग Scaffolding ट्यूब को किसी स्ट्रक्चर या फिर किसी बीम से जोड़ने के लिए यूज किया जाता है। अर्थात जब हम अपने Scaffolding का इरेक्शन करते हैं तो वो टॉपलिंग ना हो, इसके लिए हम क्या करते हैं, उसको किसी फिक्स स्ट्रक्चर से या फिर किसी बीम से उसको फिक्स करते हैं। ठीक है, इसमें क्या होता है कि जब भी हम बीम क्लैंप का उपयोग करते हैं वहाँ पे एक साथ में दो क्लैंप का यूज करते हैं। ठीक है, इसलिए दो क्लैंप का यूज करते हैं ताकि वो दोनों तरफ से उसको सिक्योर कर सके और टॉपलिंग होने से रोक सके। इसका safe working load 30 kilo newton that mean 3000 KG होता है।
तो दोस्तों इस प्रकार से मैंने Scaffolding के बारे में आपको पूरी जानकारी दी। मैं आशा करता हूं कि यह वीडियो आपके लिए यूजफुल था। तो कैसा रहा यह वीडियो कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं, और साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। तो दोस्तों मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।